Hello students, welcome to Genius Mentors. बेटा हम कर रहे हैं चैप्टर नंबर 10 जिसका नाम है light, reflection and refraction. Clear है? सो, हमने स्फेरिकल मिरर से रिलेटेड कुछ इमेजेस की फॉर्मेशन पढ़ी थी, उनके रे डायग्राम्स के थ्रू हमने उसे रिप्रेजेंट भी किया, लेकिन उन पे बेस्ड अगर हमें कोई क्वेश्चन सोल्व करना हो, कोई न्यूमेरिकल प्रॉब्लम हो, तो उन्हें हम कैसे सोल्व करेंगे? उन्हें हम सोल्व करेंगे बाय यूजिंग मिरर फॉर्मूला। तो मिरर फॉर्मूला आपको याद होगा और उसके साथ साथ हम कार्टेशियन साइन कन्वेंशन का भी ध्यान रखेंगे। तो चलिए एक बार देख लेते हैं क्या था मिरर फॉर्मूला और Cartesian sign convention. Mirror formula था आपका one by V plus one by U is equal to one by F. तो ये v, u और f क्या है? V है आपका distance of image from the mirror, ठीक है। Then u क्या है? Distance of object from the mirror. F क्या है? फोकल लेंथ, ठीक है। सो कार्टेशियन साइन कन्वेंशन में हमने क्या देखा था कि अगर हमें बताना है कि इमेज रियल है या फिर वर्चुअल है या इरेक्ट है, कैसे है, तो ये रहा आपका मिरर और हम लेंगे जो ये पोल है, ठीक है, पोल को हम ओरिजिन मानेंगे, तो ये होगी आपकी, ये होगी आपकी एक्स एक्सिस और ये होगी आपकी वाई एक्सिस। क्लियर है? सो, हम हमेशा ऑब्जेक्ट को कहाँ रखेंगे? लेफ्ट साइड में। क्लियर? तो जो इमेज है कैसे बनेंगी? देखो कॉन्केव मिरर के केस में इमेज हमेशा नीचे की तरफ बनती है और उल्टी बनती है, ठीक है। सो, जो एक्स एक्सिस है उसके राइट साइड वाली पॉजिटिव और लेफ्ट साइड वाली नेगेटिव वैल्यू होंगी। ऐसे ही वाई एक्सिस में जो ऊपर वाली पोजीशन है, ठीक है, अबो है जो ओरिजिन से, वो क्या होंगी? पॉजिटिव, और जो बिलो है वो कैसी होंगी? नेगेटिव। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि कॉन्केव मिरर के केस में देखो हम ऑब्जेक्ट को भी इसी साइड रखेंगे और इमेज भी आपकी इसी साइड बनेगी, तो क्या होगा? दोनों की वैल्यू नेगेटिव होगी। और कॉन्वेक्स मिरर के केस में कहा जाएगी? जो इमेज है वो आपकी बिहाइंड the mirror बनती है, ठीक है। तो वैल्यू कैसी है अब? लेकिन ये अबो द क्या है? अबो the origin है, तो ये वैल्यू कैसी होगी आपकी? पॉजिटिव।
ठीक है। सो वर्चुअल जो इमेज बनेगी वो कैसी होगी? वर्चुअल इमेज पॉजिटिव और रियल इमेज आपकी नेगेटिव। ठीक है, तो इस तरीके से आपको कैलकुलेशन करनी है, डिफरेंट डिफरेंट न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स में हम इसका यूज करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? A convex mirror used for rear view on an automobile has a radius of curvature of 3 meter. कैसा इस्तेमाल करते हैं हम गाड़ियों में जो साइड मिरर होता है हमारा कॉन्वेक्स मिरर, क्यों? क्योंकि वो वर्चुअल इरेक्ट इमेज दिखाता है और छोटे साइज की दिखाता है। ठीक है, तो चलिए कैसा होगा आपका कॉन्वेक्स मिरर? ये रहा आपका कॉन्वेक्स मिरर। अब क्या करेंगे, ये रही इसकी प्रिंसिपल एक्सिस या एक्स एक्सिस हम ले लेंगे। Convex mirror use for rear view on automobile, जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना दिया हुआ है, 3 मीटर। ठीक है, तो ये रहा आपका सेंटर, तो ये आर कितना हो गया, ये ये आर हो गया आपका 3 मीटर। ठीक है, if a bus is located at 5 metre from the this mirror, अब जो बस है आपकी वो कहाँ पे है, वो यहाँ पे है, इस मिरर से 5 मीटर की दूरी पे है, 5 मीटर। ठीक है, तो ऑब्जेक्ट को हम हमेशा कहाँ रखेंगे, लेफ्ट साइड में। तो ये क्या होगा, distance of object from mirror किससे रिप्रेजेंट करते हैं, यू से, और जो एक्स एक्सिस है उस पे लेफ्ट साइड की वैल्यू कैसे होंगी, माइनस की, तो यू की वैल्यू होगी आपकी माइनस फाइव मीटर। ठीक है, find the position, nature and size of image. हमें क्या क्या बताना है कि इमेज का साइज कितना होगा, दूसरा उसकी नेचर कैसी है और कहाँ पे बनेगी। तो ये रहा आपका कॉन्वेक्स मिरर। अब हम क्या करेंगे, हमें पता है कहाँ रखा है, ये रही मान लो ये बस है, ठीक है, और ये बस जो है 5 मीटर की दूरी पे आपकी, तो इसकी इमेज कहाँ बनेगी। देखो अब ये जो रे जाएगी, जो रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाएगी वो कहाँ टकराएगी, वो हमें ऐसा प्रतीत होता है कि वो फोकस से पास हो रही है। ठीक है, तो ये रहा फोकस, तो ये रिफ्लेक्ट हो जाएगी। ठीक है, सो दूसरी जो इमेज होगी कहाँ से जाएगी, जो सेंटर से पास होगी, तो हम दूसरी मानेंगे कि ये सेंटर से पास हो रही है, ठीक है। तो जो सेंटर से पास होगी वो रिफ्लेक्ट भी क्या होगी, सेंटर से ही होगी। तो ये दोनों कहाँ पे मर्ज कर रही है, इस पॉइंट पे, यानी फोकस के इधर, ठीक है। सो कितनी दूरी पे, अब ये रेडी फोकस क्या होता है, फोकस होता है आपका रेडियस का हाफ। तो अगर रेडियस थ्री है, रेडियस आपका थ्री मीटर है, तो फोकल लेंथ कितनी होगी, फोकल लेंथ होगी आपकी आर बाई टू, तो यानी थ्री बाई टू कितना हो गया, वन पॉइंट फाइव मीटर। तो ये रहा आपका फोकस, तो फोकल लेंथ है आपकी वन पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। अब हमें क्या कैलकुलेट करना है, देखो u की वैल्यू है हमारे पास, f की वैल्यू है, हमें क्या मिरर फॉर्मूले में हम पुट करेंगे one by v plus one by u is equal to one by f, ठीक है। सो वन बाई वी क्या होगा, one by f minus one by u. One by f की वैल्यू कितनी है, आप या तो वन पॉइंट फाइव रखो या फिर थ्री बाई टू रख लो, ठीक है। One by three by two minus u की वैल्यू क्या है, माइनस फाइव, तो क्या हो जाएगी ये, ये होगी आपकी टू ऊपर आ जाएगा, टू बाई थ्री प्लस कितना हो जाएगा, ये प्लस ये माइनस और ये भी माइनस, क्या हो जाएगा प्लस, ठीक है। एलसीएम कितना होगा, फिफ्टीन, थ्री फाइव जा तो टू फाइव जा टेन, प्लस फाइव थ्री जा तो थ्री, आएगा आपका थर्टीन बाई फिफ्टीन। किसकी वैल्यू आई है, वन बाई वी की, तो वी की वैल्यू क्या होगी, one by v is equal to thirteen by fifteen, तो v की वैल्यू क्या होगी, v की वैल्यू होगी आपकी फिफ्टीन बाई थर्टीन, तो ये आएगा वन पॉइंट वन फाइव मीटर। कैसी वैल्यू, देखो पॉजिटिव है, पॉजिटिव वैल्यू है तो इसका मतलब आपकी इमेज कहाँ बनी है, बिहाइंड द मिरर। कितनी दूरी पे बनी है, मिरर से वन पॉइंट वन फाइव की दूरी पे, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जो वन पॉइंट फाइव है वो यानी फोकल लेंथ है ना, तो फोकस से पहले बनी है इमेज, कहाँ बनी है, फोकस से पहले, और फोकस से पहले लेकिन पोल के और फोकस के बीच में, ठीक है। तो कहाँ बनेगी, between the pole of the mirror and the focus. Clear? So क्या क्या बताना है हमें, देखो फाइंड द पोजीशन, पोजीशन कहाँ बनेगी, बिटवीन इमेज की करेक्टरिस्टिक आपको लिखनी है।
पहले देखो कैसी है, वर्चुअल है और इरेक्ट है, क्योंकि पॉजिटिव वैल्यू है, virtual and erect. Then nature हो गई आपकी, पोजीशन है between pole and focus, P and F, ठीक है। और साइज कितना है, साइज ऑफ इमेज कैसा है, साइज मतलब छोटा है, किससे, जो ऑब्जेक्ट है उससे, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, डिमिनिश्ड, या आप कह सकते हो smaller than object, smaller than object. Clear है बेटा? तो समझ आया कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन सोल्व करनी है। क्या दिया हुआ है देखो, आपको रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया हुआ है, तो रेडियस का हम हाफ करेंगे तो हमारे पास फोकल लेंथ आ जाएगी। दूसरा आपको डिस्टेंस दिया है किसका, ऑब्जेक्ट का, यानी बस का, किससे, मिरर से। मिरर कौन सा आपका, कॉन्वेक्स मिरर है। हमें पता है कि कॉन्वेक्स मिरर के अंदर वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनती है, लेकिन हमने जब बना के देखा तो भी क्या बनी, वर्चुअल और इरेक्ट। और प्रूव हो गया किससे कि वर्चुअल इमेज की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होती है, तो वी की वैल्यू क्या है, पॉजिटिव। तो पॉजिटिव है तो मतलब कहाँ बन रही है, बिहाइंड द मिरर। तो डिस्टेंस है जो किसका, इमेज का मिरर से कितनी दूरी पे है वो 1.15 मीटर, और हमारे पास फोकल लेंथ कितनी है 1.5 मीटर। तो ये फोकल लेंथ से कम है, तो इसका मतलब क्या है कि फोकस और पोल के बीच में बनेगी इमेज। क्लियर? कोई डाउट? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, an object 4 centimetre in size is placed at 25 centimetre in front of a concave mirror. अब आपको मिरर की शेप याद होनी चाहिए, ठीक है। ये रहा आपका कॉन्केव मिरर, देन ये रहा इसका सेंटर, ये रहा आपका फोकस और ये रहा रेडियस ऑफ कर्वेचर। अब हमें क्या बताना है, कितना दे रखा है, an object 4 centimetre in size placed at 25 centimetre in front of concave mirror. तो मतलब कि कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, वो कितना दे रखा है, 25 सेंटीमीटर दूरी पे रखा हुआ है, किससे, कॉन्केव मिरर से, और फोकल लेंथ 15 सेंटीमीटर, जिसकी फोकल लेंथ कितनी है, 15।
ठीक है, तो यानी ये जो गिवन है आपका ये कितना है, 15 सेंटीमीटर। ठीक है, और ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है, 25। देखो अब ये कितना हो जाएगा, 15 होगा ये भी, तो ये टोटल हो गया 30। तो इसका मतलब आपका ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ पे रखा है। ठीक है, कहाँ पे रखा होगा, यानी सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस के बीच में। तो ऑब्जेक्ट की हाइट कितनी है, 4 सेंटीमीटर। ठीक है, और ये जो डिस्टेंस है ऑब्जेक्ट का और ये 25 centimetre. So at what distance from the mirror should a screen be placed in order to obtain a sharp image? तो यानी इमेज की फॉर्मेशन कहाँ होगी ताकि हम वहां पे अगर कोई स्क्रीन रखें तो हमें वो आसानी से दिख जाए। ठीक है, तो इमेज की फॉर्मेशन कहाँ होगी, देखो ऑब्जेक्ट से जो रे जाएगी प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, वो टकरा के कहाँ से आएगी, वो फोकस से होके गुजरेगी। ठीक है, और दूसरी जो फोकस से जाएगी वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। ठीक है, तो कहाँ बनेगी इमेज, बनेगी बियॉन्ड सी। कहाँ बनेगी, पोजीशन ऑफ इमेज क्या होगी, बियॉन्ड सी। ठीक है, नेचर पूछिए कैसी बनेगी, देखो इमेज आपकी कैसी बन रही है, उल्टी। ठीक है, so nature of image real, यानी जो मिरर है उसके जो सामने बनी है, ठीक है, on the screen, so real and inverted. और क्या पूछा है, साइज क्या है, साइज ऑफ इमेज क्या होगी, साइज यानी लार्जर साइज की बनेगी। ठीक है, जितना ऑब्जेक्ट को आप मिरर के नजदीक लेके आओगे उतने ही दूर जाके इमेज बनेगी, और जितनी जितनी दूर जाके इमेज बनेगी वो कैसी होगी, बड़ी होगी। तो मतलब इनलार्ज, या कह सकते हो लार्जर देन ऑब्जेक्ट, इनलार्ज यानी लार्जर देन 4 सेंटीमीटर। ठीक है, ग्रेटर देन 4 सेंटीमीटर। क्लियर है, कोई डाउट? कहां से पता चला, क्योंकि हमने क्या किया था, हमने ये केस पढ़े थे कि जो रे क्या होती है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होती है, वो टकरा के किससे होके गुजरती है, फोकस से। जो फोकस से पास थ्रू होती है वो टकरा कर रिफ्लेक्ट होके कहाँ जाएगी, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल। तो जहां पे कोई भी दो लाइन इंटरसेक्ट करेंगी वहां पे इमेज की फॉर्मेशन होगी। तो हम जो स्क्रीन है उसे हम कहाँ रखेंगे, बियॉन्ड सी। ठीक है, और किस साइज, जो इमेज है वो किस साइज की बनेगी आपकी, उसका साइज होगा मोर देन या ग्रेटर देन 4 सेंटीमीटर।
और नेचर कैसे होगी? रियल एंड इन्वर्टेड। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? Find the focal length of a convex mirror whose radius of curvature is 32 centimeter. कि एक क्या दे रखा है, एक कॉन्वेक्स मिरर दिया हुआ है, ये रहा आपका कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है, ये रहा सेंटर, ये रहा फोकस, जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है? रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा, यानी सेंटर से और पोल के जो बीच की दूरी होगी, ठीक है, ये है r is equal to thirty two centimetre. क्या निकालना है? फोकल लेंथ निकालनी है। अब फोकल लेंथ क्या होगी? देखो r क्या होता है, टू एफ, फोकल लेंथ का दो गुना हो गया है ना, तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगी, r बाई टू, मतलब थर्टी टू डिवाइडेड बाई टू कितना आया, सिक्सटीन। तो जो फोकल लेंथ होगी कॉन्वेक्स मिरर की वो कितनी होगी, सिक्सटीन सेंटीमीटर। क्लियर है? कोई डाउट? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है a concave mirror produces three times magnified और enlarged real image of an object placed at 10 centimeter in front of it. Where is the image located? क्या बोला गया है? देखो हमें क्या दिया हुआ है, मैग्निफिकेशन दी हुई है। देखो हमने पढ़ा था मैग्निफिकेशन क्या होती है, कि यानी इमेज को कितना बड़ा करके दिखाया, और वो हमें कैसा, कैसे पता चलेगा कि height of image to the height of object, ठीक है, यानी एच डैश अपॉन एच। या फिर दूसरे केस में कैसे ले सकते हैं, हम डिस्टेंस से भी मेजर कर सकते हैं। कैसे? Distance of image from mirror, from the mirror, जिसको हम क्या मानते हैं, v divided by distance of object from the mirror, जिसे हम क्या लिखते हैं, u। तो माइनस यानी माइनस we by you, ठीक है। अब देखो किसके केस में पूछा है, कॉन्केव मिरर के केस में, तो हमने ये ले लिया कॉन्केव मिरर।
ये रहा, ठीक है, और ये रहा इसका सेंटर, ये रहा इसका फोकस। क्या बोला गया है कि इसके सामने 10 सेंटीमीटर की दूरी पे एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, तो मैग्निफिकेशन कितनी है, 3 टाइम्स है, तो m की वैल्यू क्या होगी, minus v by u. U की वैल्यू कितनी है, मतलब इधर 10 सेंटीमीटर, हमें नहीं पता 10 सेंटीमीटर कहाँ पे है, ठीक है, तो हम पहले u की वैल्यू निकालेंगे। U क्या होगा आपका, अब देखो ऑब्जेक्ट को हमेशा लेफ्ट में रखेंगे तो क्या होगी, minus three, sorry minus ten centimetre, तो m क्या होगा आपका, minus v by minus ten, cancel हो जाएगा। और m कितना दे रखा आपका, 3 टाइम्स है ना, तो m की वैल्यू कितनी है, 3, तो 3 is equal to v by ten, तो v क्या हो जाएगा, 10 इंटू थ्री, यानी 30 सेंटीमीटर पे इमेज बनेगी। तो अगर ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस कितना है, 10 है, तो मान लो ये था आपका ऑब्जेक्ट, मान लिया F पे था 10, तो अगर ये 10 है तो ये भी 10 हो, ठीक है, और इससे आगे भी 10 है, तो यानी इमेज आपकी यहाँ बनेगी 30 पे। ऑब्जेक्ट अगर 10 सेंटीमीटर की दूरी पे है तो इमेज कहाँ बन रही है, 30 सेंटीमीटर की दूरी पे। So where is the image located, कहाँ लोकेटेड है, बियॉन्ड सी, कहाँ पे है, बियॉन्ड सी। समझ आया? देखो कहाँ लिया हमने, डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट कितना है फ्रॉम द मिरर, माइनस टेन, कितनी मैग्निफिकेशन कितनी दे रखी है, 3, तो मैग्निफिकेशन की वैल्यू किसके इक्वल होते हैं, माइनस वी बाई यू, और यू है आपका माइनस टेन, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, तो v बाई टेन किसके इक्वल है, 3 के, तो v की वैल्यू क्या आ जाएगी, 30 सेंटीमीटर। ऑब्जेक्ट 10 पे है तो इमेज कितने पे बन रही है, 30 पे, ठीक है। सो देखो मान लिया अगर उसकी फोकल लेंथ कितनी है, 10 है, तो रेडियस कितना हो गया, 20, तो रेडियस से भी आगे बनेगी, मतलब कहने का ये है कि सेंटर के बियॉन्ड जो है जाकर इमेज बनेगी। क्लियर, कोई डाउट? तो ये था बेटा कुछ एग्जाम्पल्स और कुछ क्वेश्चंस एनसीईआरटी के जो आपके बुक में गिवन है। सो, ऐसे ही कुछ रिलेटेड क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, तब तक आप इनको अच्छे से ट्राई करना, कोई डाउट हो, क्वेरी हो पूछ सकते हो, और हमारी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you, have a nice.